हेलो गाईज वेलकम टू माई यूटूब चैनल रडिस ब्लोग 2.0 में आज मैं आपको मिल्क पाउडर से दूद कैसे बनाये जाता है उसकी पूरी प्रोसेस स्टेप वाई स्टेप समझाऊंगा इसे हम आज चाहे बनाने वाले हैं सबसे पहले तो हलका सा गुनगुना पानी कर लिएजिए आप पिर आप सकता अनुसार रिक्वार्मेंट के अकॉर्डिंग आप उसमें मिल्क पाउडर डालिए आपको जो तना अच्छा लगे उतना एक चमच दो चमच आप अपने इसाब से देख सकते हैं उसको के से मिक्स करिए पानी के अंदर दियान रखे ज्या ज़्यादा गरम पानी कर लिया तो उसके अंदर वह दाने दाने बन जाएंगे दूद के और फटने का भी डर है तो आप अलकाई करें कि दिम्यास पर चलने दे गाईस अब में हम चाई बनाने वाले हैं दूद अच्छे से मिक्स हो चुका है तो आप दीरे दीरे देखे लें हमने चाई की पति डाली इसका अंदर अच्छे से मिक्स किया इसको अब आप तोड़ी देरबाद में देख पाएंगे कि चाय बनके कम्पलीट हो चुकिये और हम आराम से चुस्कियों के साथ दियेंगे मजे के साथ तो आप देखते रहिए मने रहिए बिल्कुल ओरिजिनल चाय अब्ल्ण घ्मिंचाई अमेड़ी तर देका बनर के ़ंदेखते बने हैं नली आप तोफ ख allied हो देख़ी के बन्दाए होowners अबहुआ है कि भ्या प्लूष और में हो उनकेका 아무 말도 하지 않아도 난 좋아 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔한 걱정이듯 네가 날 떠나가 버릴까 봐 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해 오늘은 우리 기다렸던 페이트날이야 내 손을 잡아줘 오늘 데이트도 멋졌어 너도 좋았어 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까 너와 이렇게 먹고 싶었던 명동 갤거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까 너와 함께 우리의 차에 ready 우리의 차에 우리의 차에 वारियर ठीक है गाइस तैंक यू सो मच इस तरह से आप भी अपने घर पर चाय बना सकते हैं मिल्क पाउड के तो गाइस अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज सब्सक्राइब कर देजिए